target with Ramesh sir में स्वागत है। दैनिक रोजगार समाचार 26 जनवरी। सबसे पहले सभी देशवासियों को, सभी हमारे यूट्यूब चैनल के परिवार को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आइए वीडियो शुरू करते हैं। UPPSC RO ARO अभिलेख सत्यापन शुरू। यूपीपीएससी चौदह हज़ार, यूपी ट्रिपल एस सी चौदह हज़ार पदों पर भर्ती शुरू करेगा। इंटर कॉलेज में प्रधानाचार्य के चयन का मामला कोर्ट में है, इसको लेकर बात करेंगे हम लोग। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में ग्रुप सी के परिणाम जारी हो गए हैं। LT grade छात्रों की जीत, असिस्टेंट प्रोफेसर लेखपाल भर्ती कोर्ट अपडेट। इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को हम लोग डिटेल से जानेंगे। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो हमको मोटिवेशन मिलता है ताकि हम और अच्छे से आपको अच्छे से काम कर सकें और त्वरित गति से ऑथेंटिक सूचनाएं आपको प्रदान कर सकें। पहली महत्वपूर्ण सूचना है UPPSC RO ARO अभिलेख सत्यापन को लेकर के है। अभिलेख सत्यापन की नोटिस कल यूपीपीएससी ने जारी कर दी है। RO ARO के चयनितों का अभिलेख सत्यापन सात तारीख से होगा। सफल घोषित किए गए 350 अभ्यर्थी 10 फरवरी तक चलेगी सत्यापन की प्रक्रिया। जी हाँ, समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी भर्ती 2021 की औपबंधिक रूप से अभ्यर्थियों को अभिलेख सत्यापन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में सात से दस फरवरी तक होगा। सात से दस फरवरी तक होगा। इस दौरान आवेदन पत्र, इस दौरान अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र तथा दावे के सापेक्ष समस्त अभ्यर्थियों अभिलेखों का सत्यापन मूल प्रमाणों में किया जाए। आयोग ने RO ARO परीक्षा 2021 का अंतिम परिणाम 20 जनवरी को जारी कर दिया था। RO ARO ने तीन सौ चौवन पदों के मुकाबले 350 अभ्यर्थियों को औपबंधिक रूप से सफल घोषित किया गया था। आयोग के परीक्षा नियंत्रक अजय कुमार तिवारी के अनुसार समीक्षा अधिकारी के पद पर क्रमांक एक से पचास तक चयनित अभ्यर्थियों को अभिलेख सत्यापन सात फरवरी को सुबह दस बजे से क्रमांक इक्यावन से छिहत्तर तक चयनितों का अभिलेख सत्यापन अपराह्न एक बजे से होगा। वहीं समीक्षा अधिकारी परिषद के सभी चयनितों को अभिलेख सत्यापन सात फरवरी से अपराह्न एक बजे से समीक्षा अधिकारी लोक सेवा आयोग, समीक्षा अधिकारी लेखा सचिवालय विशेष चयन, समीक्षा अधिकारी हिंदी सचिवालय, समीक्षा अधिकारी उर्दू सचिवालय के सभी अभ्यर्थियों का अभिलेख सत्यापन आठ फरवरी को सुबह दस बजे से होगा। तो आप लोगों को अग्रिम शुभकामनाएं, आप लोगों का सत्यापन जल्दी शुरू होने वाला है। अगली महत्वपूर्ण सूचना है असिस्टेंट प्रोफेसर को लेकर के। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर के जो चार असिस्टेंट प्रोफेसर विधि के चयनितों का कॉलेज आवंटन शुरू हो गया है। अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालय में विज्ञापन संख्या इक्यावन के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर विधि के इकतालीस पदों पर चयनित अभ्यर्थियों का बुधवार को कॉलेज आवंटन शुरू कर दिया गया है। अभ्यर्थियों के नियुक्त पत्र ऑनलाइन जारी कर दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश उच्चतर सेवा चयन आयोग सेवा आयोग ने पाँच जनवरी को असिस्टेंट प्रोफेसर विधि का अंतिम परिणाम जारी किया था। इसमें अनारक्षित वर्ग के सत्रह अभ्यर्थी और अन्य पिछड़ा वर्ग के सोलह, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के दो, अनुसूचित जाति वर्ग के पाँच और अनुसूचित जनजाति वर्ग के एक एक, एक अभ्यर्थी को चयनित घोषित किया गया है। तो विधि के जो छात्र थे उनको कॉलेज आवेदन मतलब कॉलेज में ज्वाइनिंग करा दी गई है। अगली महत्वपूर्ण सूचना है यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर के है। यूपी ट्रिपल एस सी कल कल पेट का परिणाम जारी हो गया है। अब चौदह हज़ार पदों पर भर्ती शुरू होगी। यूपी ट्रिपल एस सी चौदह हज़ार जो भर्तियां हैं उनको शुरू करने जा रहा है। पीईटी 2022 का परिणाम जारी हो गया। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने विभिन्न सरकारी विभागों में समूह ग की भर्तियों के लिए आयोजित प्रारंभिक परीक्षा पीईटी 2022 का परिणाम जारी कर दिया है। आयोग ने स्कोर कार्ड आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिए हैं। स्कोर कार्ड चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक मान्य होगा, ये एक साल ही मान्य होगा। इस ये परिणाम परिणाम जारी होने के बाद अब आयोग की ओर से विभिन्न विभागों में कनिष्ठ सहायक के पाँच हज़ार पद, कनिष्ठ सहायक के पाँच हज़ार पद, कृषि प्राविधिक के पैंतीस सौ पद, गन्ना परीक्षक के नौ हज़ार नौ सौ इक्यावन पद, ग्राम पंचायत अधिकारी के पच्चीस सौ पद और ग्राम विकास अधिकारी के इक्कीस सौ पदों पर भर्ती शुरू करने जा रहा है, निकाली जाएगी। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वह है इलाहाबाद, उससे पहले है इंटर कॉलेजों में इंटर कॉलेजों में प्रधानाचार्य के चयन के मामला की सुनवाई है और इसमें जो कोर्ट ने कोर्ट में ये आदेश सुरक्षित है। चयन को चयन को चुनौती देने के मामले में हाईकोर्ट का फैसला सुरक्षित है। प्रदेश के इंटर कॉलेज प्रधानाचार्यों के चयन का मामला है। प्रदेश के इंटर कॉलेजों में चयनित प्रधानाचार्यों के मामले में हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ में फैसला सुरक्षित कर पैनल आधारित नियुक्ति पर यथास्थिति बनाए रखने का आदेश दिया है। न्यायमूर्ति पंकज भाटिया की एकल पीठ ने डॉक्टर अमित कुमार पांडे की याचिका पर सुनवाई कर रही थी। इसमें याची की तरफ से 2022 में नए तरीके से प्रधानाचार्य का चयन का करने का आग्रह किया गया था। याची के अधिवक्ता शरद पाठक का कहना था कि 2013 में प्रधानाचार्यों के चयन का विज्ञापन जारी हुआ था, जबकि चयन 2022 में किया गया। नौ साल में बहुत से लोग सेवानिवृत्त हो गए, जबकि कई निर्धारित आयु सीमा पार कर गए। इससे उनकी वरिष्ठता और पात्रता बदल गई। इसके बावजूद 2022 में प्रधानाचार्य के चयन को बनाया बन, को बनाया गया पैनल कानून की मंशा के अनुरूप नहीं है। ऐसे में 2022 में नया चयन किया जाना चाहिए। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है LT grade को लेकर के। LT grade के लिए खुशखबरी है छात्रों के लिए, छात्रों को जीत मिल गई है। जो हिंदी संस्कृत को लेकर के जो मामला कोर्ट में लंबित था, उसमें अब कोर्ट ने, कोर्ट की सेकंड बेंच ने, डबल बेंच ने छात्रों के अनुरूप, छात्रों के पक्ष में फैसला दिया है। तो ये हमें समस्या हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो गई, जिसमें लगभग 500 छात्र LT grade में पास हुए थे। अब उनको जो हिंदी और हिंदी संस्कृत की समस्या को लेकर, जो अर्हता को लेकर के ये समस्या थी कि इनको रखा जाए या बाहर किया जाए, तो वो मामला स्पष्ट हो गया है। छात्र जीत गए हैं, पाँच सौ छात्रों को इसका लाभ मिला है। ये हमेशा हमेशा के लिए LT GRADE का मामला समाप्त हो गया है। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती पर हमने बात कर ही ली है। अब लेखपाल भर्ती अपडेट पर बात कर लेते हैं। लेखपाल के दो केस लगे हुए हैं, एक चौबीस तारीख वाले, एक पच्चीस तारीख को। चौबीस तारीख वाले केस में सुनवाई लखनऊ हाई कोर्ट, लखनऊ खंडपीठ में होती है, उसमें उसकी डेट जो अगली है वो छः फरवरी लगी है। और जो पच्चीस तारीख वाली जो सुनवाई कल हुई थी उसकी डेट एक फरवरी लगी है। डेट पे डेट मिलती जा रही है, परंतु कोई भी सकारात्मक सूचना नहीं मिल रही है कि कब ये भर्ती क्लियर होगी। फिलहाल ये रहा आपका वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।